तो एगाईस तो केसेओ आप सभी आपका स्वागत है मेरे चैनल पर यानि की कॉस्मिक ड्वागो एक्स में तो आज की उडियो आपन करने वाले हैं फुल एक्सप्लेइन बे बलेड बर्श टर्वो का एपिसोड 45 फुल एक्सप्लेइन इन हिंदी में तो आज की वीडियो में बने रहना और वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली है और यह एपिसोड भी बहुत कमाल का है तो बिना किसी तरी के एपिसोड को स्टार्ट करते है तो गाइस एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें दिखा जाता कि लावन पत्तर पर पत्तर रखा हो रहा होता है मतलब पत्तर गया है और उस प्लेन से अपना जो आईगर होता है वो निकलाता है और अलावन उसे देखकर बहुत खुश हो जाता है और तभी आते ही दोनों अपना मतलब घ्रा कर देते हैं और दोनों हसने रखते हैं तभी हमें दिखाए जाता है कि दूसरी तरफ मेरे अगले आपणन तो लेट का नाम होता है लेपट और यह बिल्कुल नया लेपट होता है और हो कहता है यह मेरा टर्बो अकिलीस और आईगर स्टेडियम के बारे पूछता है तो स्टेडियम लावन कहता है कि स्टेडियम जो होता है उस पर है तो मतलब शावने के वह उचे पहाड़ पर तो दो दोने पेड़ पर गिरते और पेड़ पर गिरने के बाद और तभी दोनों गिरने के बाद फिर से हसने लगते और еньसिंद्ध हमें दिखा जाता है किBYR लाउन और आज कहता है रात यहीद गुजरने होगी तो आईगर उससे कहता है क्या तुम मजग तो नहीं कर रहे तभी आईगर यहाँ पर रुकने के लिए मान जाता है और हमें एक संसेट दिखा जाता है और आईगर दिखा जाता है और लाश्क में आईगर को बहुत भुक लगे होती है और तभी वो पूछता है खाने के बारे में तुमने का सोचा और तभी लावन कहता है कि मैं खाना ढूनने ही जा रहा हूँ और तभी आईगर कहता है मैं भी तुम्हारे सता हूंगा और तभी लावन उसको जो मतलब आने के लिए माना कर देता है तुम से नहीं हो पाएगा और तभी आगर गुसा होकर खुदी खाना डिनने चला जाता है तभी वो एक मतलब जानवर के प्राणी के हाथ में फल देखता है और उसके देखकर उसका दिल लचा जाता है और तभी वो फल ढूनने चला जाता है और जोर से उसका पैर किसी लकड और तभी वह सोचता है लावन कहें का तुमसे नहीं होपाएगा बैटा और तभी वहाँ पर फिर से एक आजिप शक्ति होती है मतलब आखेवाली उसे देख रहे होती और तभी आईगर के आजु बाजु पर कोहरा आना शुरू हो जाता है और तभी वह देखता है कि उसके सा बनेंगे और तभी दोनों मतलब ऐसे तल्वार पर दिखाता है पहले उंगली मिला तल्वार मिला चाहिए बहुत बढ़एं तभी वहाँ पर लावन आ जाता है और लावन कहता है नहीं तुम क्या कर रहे हो और तभी वह कैता है चलो मैंने खाना ठोन लिया है और तभी आईगर केता है आके लिए से ही परता तभी दोनों चले जाते हैं खाने के तरफ और लावन उसे बड़ा मचली जाता है खाने के लिए और जैसे हो खाता है वो उचल पड़ता है और आएगा हसने लगता है और तभी सुबह होती है और दोनों बैटल करने के के लिए आ जाते तो वह कहता है आई गर आई गर कहता है उसे तुम यहां पर ट्रिनिक तो यह तो बहुत कमाल का है तभी वह बैलन्स मोड से शुरू करते थे और दोनों की बैटल चालू हो जाती तभी आई गर के ब्लेड में से छोटे से रबल वारे हिस्से बाहर आ जाते औ और तभी दोनों की बैटल चर रहे होती है और हमें दिखाय जाते दोनों बहुत बढ़िया तरीके से बैटल कर रहे होते और तभी आकिलीज जोर से चमकने उठता है और लावन उसे आटक करने के लिए लेपट को कहता है और दोनों जो होते हैं मतलब टर्बो वील्ड आप से साख साख जुड़े होते हैं और दोनों की पतियों पर टकर हो जाती है जिस से आकिलीज साइड में हो जाता है और फिर से नीचा आने पर जोर की उनने मैं गहमसान टकर हो जाती है और घैक करने के लिए जाने के लिए कहता है उसे आटेक करने के लिए कहता है और तभी हम देखते कि लेपट पूरे जोश में आटेक करने के लिए जा रहा होता है और तभी जो होता है आएगर अपना टर्बो मतलब टर्बो शिल्ड लगता है मतलब अकिलिस की टर्बो शिल्ड लगता है और लावन का ब्लेट जोर से स्पीड पकड़ लेता है और उस पर अपना स्पेशल मूव यूज़ करता है जो होता है ना मतलब गुमा के फेक देने वाला तो पेशल मूव का नाम याद नहीं आ रहा आप बाता दो और तभी वह स्पेशल मूव कर देता है और आईगर की ब्लेट करना पड़ता है दुसरे एणिवल से हमें बहुत uy तगड़ा पाऊर्फुल बनना पड़ता है और तभी जो लावन होता है उसके मूव पर हमें एक पैउन्थर दिखाये देता है और तभी वह कहता है हे रुक जाओ इस बार तो मैं कर दिखाऊंगा और तभी आएगा जो ह फीचे लांच कर देता है और दोनों की एक घमसन टकर हो जाती है दोनों बहुत ही तगड़े तरह से बेव लेडिंग कर रहे होते हैं और तभी हम देखते हैं की बहुत देता है और तभी अपना स्पेशल मूव यूस करता है और तभी हमें आईगर भी अपना स्पेशल मूव यूस करते हुए दिखाए देता है और तभी दोनों के ब्लेड फिर से पट्री पर आ जाती है और उनकी पट्री मिल जाती है और जो लावन होता है अपना स्पेशल मू तो हावलिंग बाइट करता है अपना special move और leopard बाहर आ जाता है और तभी आईगर अपना Achilles को बुलाता है और Achilles भी बाहर आ जाता है और दोनों की एक घमासंग टकर होने वाली रहती है और अपना हावलिंग बाइट वाला लावन पूरी तार से तयोर रहता है और दोनों में बहुत ही घमासंग बैटल चलती है और तभी वह हावलिंग बाइट करता है मतलब पिछले एपिसोड में भी मतलब बैटल में भी हावलिंग बाइट किये थी और तभी वह आपने टर्बो स्वाल्ड करता है और उसके बिलेड में से दो स्वाल्ड बहार आती है और लेपड बच्चा बड़ा हो तभी हम 52 हमते हैं कि आइगर फिर से अपना मतलब जिद कहा होता है आई जाता है और बच्चा बड़ा हो और तभी हमें दिखाए दढ़ता है कि आइगर भी माणचा वह पर होते और तभी आते ही देखते हैं दोनों के पास दो दो पॉइंट है और किट ने वार्ट का बनिडे मतलब बॉस्ट किया होता है और ऑब किट इस देखर ऑर लॉंच करता है और वर्ट भी इस बार हमें इनकी बहुत खरतरनाक बैटल दिखाये देते और वैल ट्रेक्त में से आपने रबल वाले मतलब बाहर आ जाती है और दोनों की बैटल फिर से खुल जाती है मतलब शुरू हो जाती है और इसे देखकर आगर कहता है किट ने पॉइंट के से बना ले वर्ट की तरब से और तभी दोनों में बहुत खतरनाक बैटल हो रही होती है अगर आप इस बैटल की वीडियो देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा तो जाकर देख सकते हो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो और मेर वैल ट्रेक का पूरा वर्ष्ट वन होने वाले रहता है और तभी वो किट कहता है अब यह सही मोका है और आपने जो एयर नाइट जो उसका ब्लेड है वह मतलब ऊपर चला जाता है आप देखी सकते हो तो विंड पकड़ लेता है और जोर से वैल ट्रेक पर खुमते हो अट से वैल ट्रेक को अटकर मार देता है लेकिन हमें दिखाए देता है कि वॉल्ट आवे भी कम नहीं वॉल्ट आवे भी कोशिश करता है उसको जीतने की और किट अपनी पूरी ताकत लगा देता है और वॉल्ट आपने वैल ट्रेक को पुकारता है और वैल ट्रेक जो होता है हो बहर आजाता है और वैल ट्रैक बहार आने के बाद उनमें फ़नासान एक घतनाक बहुता स्टेडम हिले पार हाओ तोरट रहे होता है and stop तोट वयटू फोर्स के मतलब स्कोर से जिद जाता है और विनर बन जाता है और अपनी बेल्ट बचा लेता है वाल्ट चैम्पुनिय मोली तो गाइस यही पर इस एपिसोड की एंडिंग हो जाती है बेवलेट बस्ट एपिसोड 45 की तो आप मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जक्कर दे टक्कर और वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दो और चैनल को कर देना तो आप मैं मिलता हूँ तो नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जक्कर दे टक्कर